नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। क्वेश्चन नंबर एक, यदि छह लड़के एक काम को बीस दिनों में कर सकते हैं तो उसी काम को आठ लड़के कितने दिनों में करेंगे? चलिए इसको हल करते हैं। चूंकि छह लड़के एक काम को बीस दिनों में पूरा करते हैं, पूरा करते हैं। देखिए छह लड़का एक काम को बीस दिन में पूरा करता है, ठीक है, इसलिए एक लड़का एक लड़का उस काम को, ये छह लड़का बीस दिन में करता है, एक लड़का कितना दिन में, बीस गुना छः दिनों में समाप्त करेगा, यानी पूरा करेगा, समाप्त करेगा। एक लड़का उस काम को बीस गुना छः यानी एक सौ बीस दिनों में समाप्त करेगा। इसलिए आठ लड़के आठ लड़के उस काम को आठ लड़के उस काम को कितना दिन में समाप्त करेगा, यानी बीस गुना छः बट्टा आठ, इसको काटेंगे ये चार दूनी आठ, तीन दूनी छः, चार पंचे बीस, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दिनों में, पंद्रह दिनों में समाप्त करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि छह लड़के एक काम को बीस दिन में करते हैं तो उसी काम को आठ लड़के कितने दिनों में करेंगे। देखिए छह लड़के बीस दिनों में करते हैं तो एक लड़का इतना दिनों में, बीस गुना छह दिनों में, इसलिए आठ लड़के पंद्रह दिनों में उस काम को समाप्त करेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, अगर चौबीस आदमी किसी काम को दस दिनों में कर सकते हैं तो उसी काम को आठ दिनों में कितने आदमी करेंगे। यानी चौबीस आदमी एक काम को दस दिन में करता है तो आठ आदमी कितना दिन में करेगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को बना हल करते हैं। देखिए चूंकि दस दिनों में, दस दिनों में एक काम, दस दिनों में एक काम को करने के करने के लिए, देखिए दस दिनों में एक काम को करने के लिए कितने, कितना आदमी लगता है? चौबीस आदमी, चौबीस आदमी लगे, ठीक है। इसलिए एक दिन में, एक दिन में उस काम को करने के लिए, इस काम करने के लिए कितना आदमी लगे? देखिए दस दिन में एक काम को करने के लिए चौबीस आदमी लगे, इसलिए एक दिन में उस काम को करने के लिए चौबीस गुना दस इतना आदमी लगेंगे, ठीक है। चौबीस गुना दस आदमी यानी दो सौ चालीस आदमी लगेंगे एक दिन में उस काम को करने के लिए। इसलिए आठ दिनों में, आठ दिनों में उस काम को करने के लिए देखिए चौबीस गुना दस बटा आठ, इसको भाग देंगे आठ तिया चौबीस, कट गया दस तिया तीस, यानी तीस आदमी लगेंगे, तीस आदमी आठ दिनों में उस काम को करने के लिए तीस आदमी लगेगा या लगेंगे, ठीक है। चौबीस आदमी किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं, तो उसी काम को आठ दिनों में कितने आदमी करेंगे? देखिए दस दिन में करने के लिए चौबीस आदमी लगते हैं, तो आठ दिन में कितना आदमी? तीस आदमी लगेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, ठीक है। एक व्यक्ति आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके एक काम को बारह दिनों में समाप्त कर सकता है। यदि वह छह घंटे प्रतिदिन कार्य करे तो वह कितने दिनों में समाप्त करेगा? देखिए आठ घंटा प्रतिदिन काम करता है तो बारह दिन में काम समाप्त हो जाता है, तो छह घंटा प्रतिदिन काम करेगा तो कितना दिन में समाप्त होगा काम?
चूंकि आठ घंटे प्रतिदिन प्रतिदिन काम करके आठ घंटे प्रतिदिन काम करके बारह दिनों में बारह दिनों में समाप्त करते हैं, यानी पूरा करते हैं, समाप्त करते हैं। ठीक है, देखिए आठ घंटा प्रतिदिन काम करके बारह दिनों में समाप्त करते हैं, इसलिए एक घंटा अगर प्रतिदिन काम करे तो कितना दिन में समाप्त होगा? एक घंटा प्रतिदिन काम करके देखिए बारह गुना अठारह हो जाएगा, सॉरी बारह गुना आठ, बारह गुना आठ दिनों में दिनों में समाप्त करेगा। ठीक है, एक घंटा प्रतिदिन काम करके इतना दिनों में समाप्त, बारह गुना आठ दिनों में समाप्त करेंगे। ठीक है, देखिए इसलिए छः घंटा छः घंटे प्रतिदिन यानी प्रत्येक दिन काम करके कितने दिनों में समाप्त करेंगे? एक घंटा प्रतिदिन काम करके तो बारह अट्ठे छियानवे दिन लगता है, तो छः घंटा प्रतिदिन करेंगे तो देखिए बारह गुना आठ बट्टा छः, इसको काटेंगे छः, छः दूनी बारह, आठ दूनी सोलह, यानी सोलह दिनों में, सोलह दिनों में काम समाप्त करेगा, समाप्त करेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, चार आदमी एक खाई को अठारह दिनों में खोदते हैं, इस खाई को खोदने में नौ आदमी कितने समय लगाएंगे? देखिए एक खाई मतलब एक गड, एक गड्ढा खोदता है, मतलब उसको गड्ढा करता है, खोदता है, देखिए, चार आदमी एक खाई को अट्ठारह दिनों में खोदते हैं। चूंकि चार आदमी एक खाई को अट्ठारह दिनों में खोदते हैं खोदते हैं, ठीक है। चार आदमी एक खाई को अट्ठारह दिनों में खोदते हैं, इसलिए एक आदमी एक आदमी उस खाई को अट्ठारह गुना चार दिनों में खोदेंगे। ठीक है, चार आदमी एक खाई को अट्ठारह दिनों में खोदते हैं, यानी गड्ढा करता है, ठीक है, खोदना मतलब गड्ढा करना। इसलिए एक आदमी उस खाई को अट्ठारह गुना चार यानी बहत्तर दिनों में खोदेंगे, यानी गड्ढा करेंगे। इसलिए क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, नौ आदमी कितना समय लगाएगा, इसलिए नौ आदमी उस खाई, नौ आदमी उस खाई को अट्ठारह गुना चार बट्टा नौ, तो काटेंगे नौ दूनी अट्ठारह, चार दूनी आठ, आठ दिनों में खोदेंगे यानी गड्ढा करेंगे। चार आदमी एक खाई को अट्ठारह दिनों में खोदते हैं, इस खाई को खोदने में नौ आदमी कितना दिन लगाएंगे, यानी कितना समय लगाएंगे, यानी कितना दिन। देखिए तो नौ आदमी उस खाई को आठ दिनों में खोदेंगे, यानी आठ दिन लगाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, सॉरी क्वेश्चन यही खत्म होता है। चलिए वीडियो यही अंत करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें। धन्यवाद।